शांति के लिए अपनाएं बीस सुविचार। नंबर एट, अपनी स्वयं की क्षमता से काम करो, दूसरों पर निर्भर मत रहो। नंबर दो, इंसान के अंदर ही शांति का वास होता है, उसे बाहर ना तलाशें। नंबर तीन, आपका मन ही सब कुछ है, आप जैसा सोचेंगे वैसा बन जाएंगे। नंबर चार, असल जीवन की सबसे बड़ी विफलता है हमारा असत्यवादी होना। नंबर फाइव, तीन चीजें ज्यादा देर तक नहीं छुपी रह सकती, सूर्य, चंद्रमा और सत्य। नंबर सिक्स, हमें हमारे अलावा कोई और नहीं बचा सकता, हमें अपने रास्ते पे खुद चलना है। नंबर सात, स्वास्थ्य सबसे बड़ा उपहार है, संतोष सबसे बड़ा धन और विश्वास सबसे अच्छा संबंध। नंबर एट, आपको क्रोधित होने के लिए दंड नहीं दिया जाएगा, बल्कि आपका क्रोध खुद आपको दंड देगा। नंबर नाइन, क्रोध करना एक गर्म कोयले को दूसरे पे फेंकने के समान है जो पहले आपका ही हाथ जलाएगा। नंबर टेन, जो गुजर गया उसके बारे में मत सोचो और भविष्य के सपने मत देखो, केवल वर्तमान पे ध्यान केंद्रित करो। नंबर इलेवन, हम जो बोलते हैं अपने शब्दों को देखभाल के चुनना चाहिए कि सुनने वाले पे उसका क्या प्रभाव पड़ेगा, अच्छा या बुरा। नंबर ट्वेल्व, अपने शरीर को स्वस्थ रखना भी एक कर्तव्य है, अन्यथा आप अपनी मन और सोच को अच्छा और साफ नहीं रख पाएंगे। नंबर थर्टीन, जिस तरह एक मोमबत्ती बिना आग के खुद नहीं जल सकती, उसी तरह एक इंसान बिना आध्यात्मिक जीवन के जीवित नहीं रह सकता। नंबर फोर्टीन, निष्क्रिय होना मृत्यु का एक छोटा रास्ता है, मेहनती होना अच्छे जीवन का रास्ता है। नंबर फिफ्टीन, हम अपनी सोच से ही निर्मित होते हैं, जैसा सोचते हैं वैसे ही बन जाते हैं। जब मन शुद्ध होता है तो खुशियां परछाई की तरह आपके साथ चलती हैं। नंबर सिक्सटीन, आपको जो कुछ मिला है उस पर घमंड ना करो और ना ही दूसरों से ईर्ष्या करो। घमंड और ईर्ष्या करने वाले लोगों को कभी मन की शांति नहीं मिलती। नंबर सेवनटीन, हजारों लड़ाइयां जीतने से बेहतर है कि आप खुद को जीत लें, फिर वो जीत आपकी होगी जिसे कोई आपसे नहीं छीन सकता, ना कोई स्वर्गदूत और ना कोई राक्षस। नंबर एटीन, आप पूरे ब्रह्मांड में कहीं भी ऐसे व्यक्ति को खोज लें जो आपको आपसे ज्यादा प्यार करता हो। आप पाएंगे कि जितना प्यार आप खुद से कर सकते हैं उतना कोई आपसे नहीं कर सकता। नंबर नाइनटीन, जिस तरह एक मोमबत्ती की लौ से हजारों मोमबत्तियों को जलाया जा सकता है, फिर भी उसकी रोशनी कम नहीं होती, उसी तरह एक दूसरे से खुशियां बांटने से कभी खुशियां कम नहीं होती। एक सुराही बूंद बूंद से भरता है। नंबर ट्वेंटी, सभी गलत कार्य मन से ही उपजाते हैं। अगर मन परिवर्तित हो जाए तो क्या गलत कार्य रह सकता है।